नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल कुमार आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे microtek के stabilizer के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है ई एम एल पचास नब्बे। ये microtek का stabilizer है दोस्तों। तो इसके बारे में दोस्तों हम लोग सारा चीज़ जानेंगे दोस्तों कि ये कैसे वर्क करता है, कितना वोल्ट इसका रेंज है और इसके बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप एक एमसीबी देख रहे हैं दोस्तों, ऐसा ही एक एमसीबी दोस्तों इसके पीछे भी लगा हुआ है, इसके बारे में हम लोग बाद में देखेंगे। यहाँ पे आपको microtek लिखा हुआ मिलेगा दोस्तों और यहाँ पे इसका मॉडल नंबर ई एम एल पचास नब्बे भी लिखा हुआ मिलेगा आपको दोस्तों। और एक आपको ये डिस्प्ले लगा हुआ मिलेगा दोस्तों, जिससे आपको वोल्टेज का रीडिंग आपको हमेशा बताते रहेगा। ये जो है एमसीबी जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये मेंस ऑन ऑफ करने के लिए ये एमसीबी आपको दिया गया है, ताकि अगर पावर सप्लाई काट रहे हैं तो दोस्तों आप यहाँ से काट सकते हैं। इस एमसीबी को दोस्तों अगर आप, आप ऑफ करते हैं तो पूरा का पूरा सप्लाई कट जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे वोल्ट का रीडिंग वगैरह सब कुछ नील हो गया है, ब्लैंक हो गया है, ये ऑफ हो गया है दोस्तों। अब यहाँ पे इसको जैसे ही आप ऑन कीजिएगा तो यहाँ पे रिले जो है ऑन होगा, दस सेकेंड, नौ सेकेंड, आठ सेकेंड, सात सेकेंड करके टाइमर जो है इसका चलेगा। और दोस्तों उसके बाद जो है ये stabilizer जो है आउटपुट करना चालू करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों दो सौ सैंतीस वोल्ट जो ये दिखा रहा है, ये आपका इनपुट वोल्टेज रेंज है, ना कि दोस्तों ये आप, आपको आउटपुट दिखा रहा है। ये कभी भी अगर डिस्प्ले पे आपको दिखा रहा है यहाँ पे, तो ये इनपुट वोल्टेज रेंज है दोस्तों। ये इनपुट जो आ रहा है वो चीज आपको दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे दो सौ सैंतीस वोल्ट आपको मिल रहा है। और वहां पे एक आपको साइड में प्रेस बटन जो दिख रहा है दोस्तों, वो प्रेस करने पे दोस्तों आपको आउटपुट आएगा। देखिए दोस्तों, इसको प्रेस करने के बाद आपको आउटपुट में तीन सौ पैंत-, दो सौ पैंतीस, दो सौ छत्तीस आपको डिस्प्ले होके मिल रहा है। और ये जो है आपका इनपुट वोल्टेज है दो सौ उनचालीस वोल्ट। तो दोस्तों ये चीज जो है आपका इनपुट और आउटपुट वोल्टेज का जो है आपका डिस्प्ले पे आपको दिखाएगा। वहीं इस डिस्प्ले का फंक्शन एक और भी है जो कि हाई और लो करके आपको डिस्प्ले करते रहता है दोस्तों। उसके बारे में हम बताएंगे दोस्तों कब करता है। तो दोस्तों देखते हैं इसके पीछे साइड में दोस्तों, पीछे साइड कभी भी डायरेक्ट बैक साइड हाथ में ना डालें, क्योंकि दोस्तों आप जो है हाथ पीछे अगर डालते हैं, ये कवर अगर नहीं रहा तो दोस्तों आपका हाथ उसी में चला जाएगा, आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये इनपुट वोल्टेज के लिए जो है इधर साइड इनपुट वाला ये वायर जो मैंने पकड़ा है वो इनपुट का है, और उसके बगल में जो है दोस्तों वो आउटपुट का है। इसका कनेक्शन करना काफी इजी रहता है, क्योंकि जो दोस्तों मीटर से तार निकल के आता है उसको इनपुट में डाल देना होता है, और जो घर से वायर जो होते हैं वो आउटपुट में। यहाँ पे जो सेकंड एमसीबी के बारे में जो दोस्तों मैंने बताया था, ये सेकंड एमसीबी है।
तो ये बाईपास स्विच है। ये बाईपास स्विच इसलिए दिया गया रहता है कि दोस्तों अगर आपको कभी भी अगर आपका stabilizer खराब हो गया तो इस एमसीबी को ऑन कर लीजिए और आगे वाले एमसीबी को ऑफ कर लीजिए। तो इससे होगा क्या कि आपको जितना भी वोल्ट आएगा उतना ही वोल्ट आपको रिलीज होके मिलेगा। यानी कि 200 वोल्ट आएगा तो 200 वोल्ट मिलेगा आपको, 90 वोल्ट आएगा तो 90 वोल्ट आपको मिलेगा, 300 वोल्ट आएगा तो 300 वोल्ट आपको मिलेगा आउटपुट में। ये दोस्तों ये बाईपास स्विच है दोस्तों। तो ये बाईपास स्विच ऐसे ही दोस्तों आपको फंक्शन करता है। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही जानकारी हमेशा मिलती रहे। और दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो दोस्तों वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों इस stabilizer का जो मेन पावर जो होता है आपको यहाँ पे लिखा हुआ स्टिकर पे मिलेगा दोस्तों कि ये कितना केवीए का होता है। तो दोस्तों इसका इनपुट रेंज जो होता है 90 से 300 वोल्ट तक होता है। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ ये 90 वोल्ट से 300 वोल्ट तक आपका इसकी कैपेसिटी है। यानी कि 90 वोल्ट इन करेगा तो आपको 230 बना के देगा, 300 वोल्ट भी आपको आएगा तो ये 230 ही बना कर देगा। अगर 300 से ज्यादा आएगा दोस्तों, मैं डिस्प्ले के बारे में बात किया था उस टाइम में दोस्तों, तो डिस्प्ले पे जो दोस्तों 300 से एबव आता है तो उस टाइम में दोस्तों आपका डिस्प्ले जो है हाई लिखकर शो कर देता है, और तीन नब्बे से बिलो हो जाता है तो उस टाइम में भी दोस्तों आपका डिस्प्ले जो है वर्क करता है, वहां पे लो लिखता है, एल ओ करके डिस्प्ले होता है। तो दोस्तों डिस्प्ले का फंक्शन में चार चीज आपको वहां पे देखने को मिलता है, चार नहीं और भी चीज देखने को मिलता है, लेकिन चार चीज मैं बता दे रहा हूँ। एक तो हाई और लो लिखा, लिखा हुआ मिलेगा, उस पर टाइमर जो चलेगा वो आपको दिखेगा, और आपको वहां पे इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज, ये आपको ये चीज आपको डिस्प्ले पे लिखा हुआ आपको आएगा। और दोस्तों ये इन stabilizer जो है आप मूलतः पाँच के वी का stabilizer है, इस पे साढ़े तीन किलोवाट तक का लोड दे सकते हैं दोस्तों। ये आपका जो डिस्प्ले मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, तो इस पे जो सारा चीज फंक्शन जो होता है वो यहाँ पे आपको आता है दोस्तों, इनपुट वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज। और दोस्तों कभी भी इस stabilizer पे ज्यादा लोड ना दें, ज्यादा लोड देने से दोस्तों वायर जो है जलते रहते हैं इसके। तो किसी भी stabilizer की कैपेसिटी से ज्यादा लोड दिया जाएगा दोस्तों तो वो वायर जो है किसी भी stabilizer की उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी से ज़्यादा लोड देने पे दोस्तों उसके वायर जो है जलेंगे, उसके कार्ड भी जल सकते हैं, उसके ट्रांसफार्मर भी जो है दोस्तों आपको जल सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो है दोस्तों आपका पहला वायर जलना चालू होता है, उससे आपको हीटिंग वगैरह का प्रॉब्लम होता है, जो कि आपको ये आभास कराता है कि आपके जो है stabilizer में प्रॉब्लम आ सकता है।
बात करें दोस्तों इस stabilizer की प्राइस की, तो दोस्तों ये stabilizer अभी के डेट में दोस्तों आपको मार्केट में 8500 9000 तक आपको अवेलेबल है दोस्तों। इस पे आपको ये डिस्प्ले मिलेगा दोस्तों, आपको सेम स्ट्रक्चर जो है ऐसे ही आपको मिलेगा जो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। एमसीबी यहाँ पे सामने में भी और बैक में भी मिलेगा। और दोस्तों डिस्प्ले लगा हुआ मिलेगा, सामने में आपको एक microtek का स्टिकर लगा हुआ मिलेगा जो कि आप देख सकते हैं कॉर्नर पे है।